हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करूंगा आप सब अच्छे होंगे। स्वागत है आप सबका एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज के इस वीडियो में कुछ ज़रूरी अपडेट शेयर करूंगा आप लोगों के साथ, इंडिया, saudi arabia और वर्ल्ड से रिलेटेड। इसके अलावा फ़्लाइट्स के बारे में भी डिस्कस करेंगे। तो पहले हम स्टार्ट करते हैं saudi arabia से। तो saudi arabia में आज लास्ट 24 आवर्स में सबसे ज़्यादा केसेस मिले कोविड के, 5362 नए केस मिले और दो लोगों की डेथ की भी न्यूज़ है। ये अब तक का सबसे हाईएस्ट नंबर है कोविड केसेस का saudi arabia में। और इसमें कोई हैरानी की बात नहीं है, क्योंकि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ ने पहले ही कहा था कि आने वाले वीक्स में कोविड के केसेस और भी बढ़ने के चांसेस हैं, क्योंकि इससे पहले ही डॉक्टर्स और एक्सपर्ट्स कहते हुए आ रहे हैं कि ओमिक्रॉन वेरिएंट का जो पीक मंथ होगा वो जनवरी और फरवरी होगा। तो जनवरी फरवरी तक हो सकता है केसेस और ज़्यादा बढ़े हर एक कंट्री का। इसके अलावा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के तरफ से एक अपडेट है, 23 जनवरी से स्कूल्स खुलेंगे saudi arabia में। किस तरह से उनका प्लान है कंटिन्यू रखने का स्कूल्स को, वो उन्होंने बताया। तो स्कूल्स में जो ज़रूरी प्रिकॉशंस होने चाहिए वो होंगे वहाँ पे। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ का जो गाइडलाइन है, डेढ़ मीटर का जो डिस्टेंस मेंटेन करना है, वो डिस्टेंस को मेंटेन करके बच्चे लोग पढ़ाई करेंगे स्कूल में। इसके अलावा सारे बच्चे मास्क लगा के स्कूल जाएंगे, यानी कोविड के लिए जो ज़रूरी एहतियात बरतने हैं वो सारे बरते जाएंगे स्कूल्स में। इसके अलावा एक्सपर्ट्स का कहना है कोविड नाइन्टीन के जितने भी वैक्सीन कंपनीज़ हैं उनको समय समय पे अपना वैक्सीन को अपडेट करना पड़ेगा। जिस तरह से कोविड का वेरिएंट में चेंजेज आ रहे हैं, वैक्सीन को भी अपडेट करना ज़रूरी है, नहीं तो फिर वो वैक्सीन इफेक्टिव नहीं होगा। अभी तक कोविड का वेरिएंट आप लोग देख ही लिए होंगे, डेल्टा फिर ओमिक्रॉन, हो सकता है आगे चल के कोई और नया वेरिएंट आए, तो क्या उस समय फिर से हमें वैक्सीन की ज़रूरत है? अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में ओमिक्रॉन का सबसे ज़्यादा केसेस महाराष्ट्र में है, उसके बाद दिल्ली और राजस्थान में। ये तीन स्टेट में हाईएस्ट ओमिक्रॉन के केसेस हैं। वहीं पे आज इंडिया में दो लाख से भी ज़्यादा नए कोविड के केसेस मिले। कोविड के केसेस लगातार बढ़ रहे हैं, saudi में भी, इंडिया में भी। अच्छी बात यह है फ़्लाइट पे अभी तक कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है, आना जाना आप लोग कर सकते हो। वहीं पे फाइज़र कंपनी ने आज अनाउंसमेंट किया कि उनका जो वैक्सीन है वो बूस्टर डोज के अलावा अगर किसी को निमोनिया है तो निमोनिया पे भी उनका वैक्सीन जो है इफ़ेक्टिव है। Doctor Fauci, I don't know आप लोग में से कितने लोग इनको जानते होंगे, ये यूएस के एक जाने माने एक्सपर्ट हैं। इनके अकॉर्डिंग इसने भी कोविड का वैक्सीन नहीं लिया है, ओमिक्रॉन से वो नहीं बच सकता। यानी ओमिक्रॉन का ये जो नया वेरिएंट है उस इंसान तक पहुंचेगा जिसने कोविड का वैक्सीन नहीं लिया है। तो कोविड के वैक्सीन का डोजेज लेना बहुत ज़रूरी है, जिसने भी नहीं लिया है उनको इन्फेक्शन का ज़्यादा खतरा है। अब मैं आप लोगों तक कुछ फ़्लाइट का अपडेट शेयर करता हूँ। एयर इंडिया ने ट्विटर में एक इम्पोर्टेंट अनाउंसमेंट करा है 31 मार्च 2022 तक जिनका भी टिकट बुक किया हुआ है और वो अगर अपना ट्रैवल डेट को चेंज करना चाहते हैं, फॉर एग्जांपल किसी ने 25 जनवरी का बुक किया हुआ है और वो चाहते हैं कि उसको 30 जनवरी का करे, तो ये डेट को वो फ्री में चेंज कर सकते हैं। ये फैसिलिटी सिर्फ एक बार के लिए होगी। तो एक बार कोई भी बंदा जिसने एयर इंडिया का टिकट बुक किया है अपना जर्नी का डेट को चेंज कर सकते हैं। इसका लाभ सिर्फ उन लोगों को मिलेगा जिन्होंने डोमेस्टिक फ़्लाइट को बुक किया है। अब हम बात करते हैं इंडिया टू saudi arabia और saudi Arabia to India flights की। तो दोस्तों फ़्लाइट्स डेली चल रहे हैं, सऊदी एयरलाइंस कंटिन्यू है इंडिया के साथ, इसके अलावा इंडिगो भी चल रहा है और बहुत सारे फ़्लाइट्स वाया होके भी चल रहे हैं, जिसमें एमिरेट्स है, कतर एयरवेज है, इतिहाद है, फ्लाइनास है, एयर अरबिया है। तो ये सारे जितने भी फ़्लाइट्स हैं वो वाया दुबई, कतर, अबू धाबी या फिर कुवैत होके भी saudi arabia आ रहे हैं। saudi arabia का ट्रैवल गाइडलाइन क्या है मैंने इस वीडियो में ऑलरेडी बताया है, तो आप ये वीडियो को देख लीजिएगा। इंडिया से इस वक्त कोई भी डायरेक्ट saudi arabia आ सकता है, चाहे आप डायरेक्ट फ़्लाइट लेके आओ या फिर वाया होके आओ। इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट अपडेट था वो ये कि जिसने इंडिया में दो डोज कोविशील्ड का लिया और saudi arabia में बूस्टर डोज ले लिया, वो अगर इंडिया से saudi arabia आएंगे तो उनको कोई क्वारंटाइन नहीं होना पड़ेगा। तो बहुत राहत की खबर है सारे इंडियंस के लिए जिन्होंने कोविशील्ड का वैक्सीन इंडिया में लिया है और saudi arabia में बूस्टर डोज लिया है। जिसने saudi arabia में वैक्सीन लिए हैं उनके लिए फ़ायदा ये है कि क्वारंटाइन का खर्चा बच जा रहा तो उनको टिकट प्राइस ज़्यादा नहीं लग रहा। जिन लोगों ने आउटसाइड saudi arabia वैक्सीन लिया है या फिर जिनको क्वारंटाइन का ज़रूरत हो रहा है saudi arabia में, उनको क्वारंटाइन में ही टिकट से भी ज़्यादा खर्चा लग जा रहा है। मेन प्रॉब्लम यही है, इसी के वजह से आपका जो ट्रैवल कॉस्ट है वो 80 से 90,000 तक लग जा रहा। और जो लोग saudi arabia से इंडिया जा रहे, काफ़ी लोगों में मिसअंडरस्टैंडिंग है कि एयरपोर्ट में जाके कोरोना टेस्ट कराना पड़ेगा। बहुत लोग तो होम क्वारंटाइन में ही कंफ्यूज्ड है। तो ये बात बिल्कुल सही है, इस वक्त जो भी इंडिया जाएंगे उनको 7 दिन होम क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, अपने घर में क्वारंटाइन रहना पड़ेगा, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने ऑलरेडी इस वीडियो में कंप्लीट गाइडलाइन बताया है इंडिया का। मुंबई एयरपोर्ट में जाना थोड़ा दिक्कत है इस वक्त सबके लिए, क्योंकि मुंबई ने रखा है कि सबको वो कोरोना टेस्ट करेंगे एयरपोर्ट में। आप कोई भी कंट्री से जाओगे मुंबई एयरपोर्ट में कोरोना टेस्ट होगा, तो बेहतर रहेगा मुंबई एयरपोर्ट को छोड़ के कोई दूसरा एयरपोर्ट में आप जाओ। बाकी एयरपोर्ट्स में कोरोना टेस्ट सबका नहीं होगा, जो रिस्क वाले कंट्री है सिर्फ उन्हीं का होगा, और रिस्क वाले कंट्री के लिस्ट में गल्फ का कोई भी कंट्री नहीं है इंडिया के। तो आप लोग ये वीडियो को देख लीजिएगा, इसमें कंप्लीट गाइडलाइन बताया है इंडिया का। नेक्स्ट वीडियो में मैं आप लोग को बताऊंगा सस्ती फ़्लाइट्स कौन सी है और सस्ते क्वारंटाइन होटल्स कैसे आप ऑनलाइन बुक कर सकते हो। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। Thank you so much for watching.